नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है IND Hindi tech channel में। दोस्तों, आजकल credit card कैसे मिल रहा है, कैसे मिल जाता है, इसका अनुमान लगाना मुश्किल हो गया है, क्योंकि जो लोग स्टूडेंट है जिनका अर्निंग नहीं है, मतलब इनकम नहीं है, उनको भी credit card बैंक की तरफ से मिल रहा। और पहली बार अगर आपको कोई credit card मिल रहा तो वो बैंक नहीं देखिए कि कौन से बैंक से मिला है, उसी कार्ड के बेस्ड पर आप जो बैंक में चाहेंगे उस बैंक का credit card आप ले पाएंगे कार्ड टू कार्ड प्रोसेस करके। तो इस पर हम वीडियो बनाते ही रहते हैं और पहले से बना भी रखे हैं, और जो भी नया तरीका आता है, जो भी मुझे लगता है कि इस तरह से आप लोग अप्लाई करोगे तो मैक्सिमम लोगों को मिल सकता है, वो तरीका मैं आप लोगों को देते रहता हूं। तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा, क्योंकि कब क्या इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लायक आ जाए कोई नहीं जानता। चलिए अब हम बताते हैं आपको। देखिए, यस बैंक का credit card लेने के लिए इन्होंने ट्राई किया था और यह एक स्टूडेंट है, इनका कोई भी अर्निंग नहीं है और कोई भी फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं हुआ, और इन्होंने जो प्रोसेस किया है वो खुद इन्होंने मेल के जरिए हमें एक्सप्लेन किया है। और मैं चाहूँगा कि आप लोग भी देखिए और धीरे धीरे मैं आपको सारा कुछ समझा दूंगा और फाइनल मैं आपको बता भी दूंगा कि कैसे आपको अप्लाई करना है। वीडियो को छोड़कर मत जाइएगा, इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। तो देखिए, हम अपना मेल बॉक्स को ओपन किए हैं और इन्होंने मेल सेंड किया है और जो जो मैंने क्वेश्चंस पूछा है इनसे, उनका इन्होंने जवाब दिया है और बताया है कि क्या क्या मैंने प्रोसेस किया है। और मैं आपको टेलीग्राम पर सूचित कराते ही रहता हूं इन लोगों को जब credit card मिलता है। वैसे बहुत मैं स्किप कर देता हूं, एक आध दो पोस्ट में कर देता हूं। टेलीग्राम चैनल से ज़रूर ज्वाइन हो जाइएगा, वहाँ पर ताज़ा ताज़ा अपडेट आपको मिलते रहेंगे। अब सबसे पहले इन्होंने लिखा, सर मैंने यस बैंक का credit card apply किया था बिना किसी इनकम प्रूफ और होम विजिट के, ओनली वीडियो केवाईसी हुआ और यहाँ पर कोई कॉल वेरिफिकेशन नहीं हुआ और मेरा कार्ड जो है अप्रूव हो गया, पच्चीस हज़ार रुपया की लिमिट भी मिल गया। और सर मैंने कस्टमर केयर को कॉल किया, उन्होंने मेरा कार्ड लाइफ टाइम फ्री कर दिया, मतलब लाइफ टाइम फ्री भी इनका कार्ड हो चुका और पच्चीस हज़ार रुपया की इनको लिमिट मिल गया। और इन्होंने स्क्रीनशॉट के माध्यम से, मतलब फोटो क्लिक करके इन्होंने credit card की पिक भी भेजा है, जो कि ये बैक साइड का है यस बैंक का और ये फ्रंट साइड का है, जो कि देख सकते हैं रिवार्ड्स प्लस credit card. तो ये बढ़िया credit card है, ये इस्तेमाल कर सकते हैं और ऐसे भी लाइफ टाइम फ्री है और वीज़ा कार्ड इनको मिला है। और इन्होंने एक लिमिट का भी फ़ोटो शेयर किया है जिसमें आप देख पाओगे यहाँ पर लिखा हुआ पच्चीस हज़ार रुपया की इनको क्रेडिट लिमिट मिला है और पचहत्तर सौ रुपया कैश लिमिट मिला है कैश विड्रोवल की, और एक लेटर भी आता है इस प्रकार से। इसके बाद मैंने इनसे पूछा कि आपकी इनकम कितना है, पहले से कोई अदर credit card है, सिविल स्कोर कितना है, वेबसाइट से आपने अप्लाई किया था या फिर कहीं से अप्लाई किया था, उसके बाद सैलरी पर्सन हो, सैलरीड पर्सन हो या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हो, मतलब आपने क्या डाला था वहाँ पर एक्सप्लेन करिए। तो इन्होंने लिखा कि मैं एक स्टूडेंट हूँ और मेरी कोई इनकम भी नहीं है, मेरा सिविल स्कोर सात सौ चौंतीस है और मेरे पास एच डी एफ सी बैंक का credit card है और वो मैंने वेबसाइट के ज़रिए अप्लाई किया था। तो फिर मैंने बोला कि आपने एप्लीकेशन के समय क्या आपने एग्जिस्टिंग कार्ड का जो credit card है एचडीएफसी बैंक का उसका जिक्र किया था, मतलब मेरे पास है। तो कहा कि नहीं, ऐसा तो कोई ऑप्शन ही नहीं आया था डालने को। तो मैंने बोला कि चलो ओके। तो यहाँ पर मैंने इनसे ये भी पूछा कि क्या आपका अकाउंट जो है यस बैंक में है, तो इन्होंने लिखा कि नहीं सर, मेरा कोई अकाउंट यस बैंक में नहीं है, लेकिन अभी कॉल आया था यस बैंक से, बोल रहे थे कि अगर आप दस हज़ार वाला अकाउंट ओपन करवाते हैं तो उसमें credit card ऑटो पे लगाते हो ना, तो आपका जो वो अकाउंट होता है वो जीरो बैलेंस अकाउंट होगा। फिर मैंने बोला कि ओपन करा दो, तो जस्ट अभी बैंक की तरफ से एम्प्लॉय आ रहे हैं और अकाउंट ओपन वो करेंगे, मतलब अकाउंट ओपन करने के लिए आ रहे हैं। तो इनका पहले से अकाउंट भी नहीं था, लेकिन इनके पास एचडीएफसी बैंक का एक credit card था, लेकिन इन्होंने एचडीएफसी बैंक के credit card का कोई भी डिटेल शेयर नहीं किया। फिर यस बैंक को कैसे पता चला जी इनका कार्ड अप्रूव कर दिया, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। और इन्होंने मतलब ऐसे ही नॉर्मल बातचीत हुई और इन्होंने ये बताया कि और भी फ़ोटो चाहिए तो मैं सेंड कर दूंगा। और यस बैंक की तरफ से एम्प्लॉय आए और अकाउंट ओपन करके गए, बारह हज़ार का चेक लिया और उन्होंने बोला कि मतलब जैसे ही अकाउंट ओपन हो जाएगा, एक्टिवेट हो जाएगा, आप अपना पैसा निकाल लेना, लाइफ टाइम जीरो बैलेंस हो जाएगा। ऐसा भी होता है क्या? हो सकता है इनको ऑफर दिया गया होगा। मैंने इनको बोला कि आप अप्लाई करने का लिंक दीजिए, तो इन्होंने एक अप्लाई करने का लिंक दिया। मैंने इनको इसलिए बोला कि अप्लाई करने का लिंक दीजिए ताकि आप लोगों के लिए मैं यहाँ पर बता सकूँ कि ये कहाँ से जाकर कैसे अप्लाई किए थे, और वही लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रदान करा दूंगा, ठीक है। तो इन्होंने बोला कि इस वेबसाइट से मैंने अप्लाई किया था और यहाँ पर इन्होंने कुछ स्क्रीनशॉट सेंड किए हैं जहाँ पर ऑथेंटिकेट, उसके बाद एलिजिबिलिटी, फिर अप्लाई, फिर डॉक्यूमेंट्स और यहाँ पर कंग्रेचुलेशंस, ऐसा कुछ हो गया। और कंटिन्यू वीडियो केवाईसी की ऑप्शन आया, वीडियो कॉल की मदद से इनका केवाईसी कंप्लीट हुआ। चलिए बैक आते हैं, अब इस लिंक पर क्लिक करते हैं। लिंक पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं डायरेक्टली गेट एलिजिबिलिटी वाला ऑप्शन आया है। यहाँ पर लिखा जाता है क्या आप पहले से यस बैंक का कस्टमर है, तो अगर है तो होंगे तो यहाँ पर कस्टमर आईडी और मोबाइल नंबर डालकर ओटीपी से मतलब जो भी होगा वेरीफाई कर लेना ताकि ऑटोमेटिक डिटेल फिलअप हो जाए। नहीं होंगे तो नो करके आप मोबाइल नंबर एंटर करके सबमिट करोगे, उसके बाद अप्लाई करोगे और जो भी डिटेल आपको डालने को बोलेगा वो डाल देना। जैसे मैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालकर आपको दिखा देता हूँ। मैंने अपना मोबाइल नंबर डाला, फिर सबमिट किया। सबमिट करने के बाद डेट ऑफ बर्थ डालने को बोल रहा है, करेंट जो आप रह रहे हैं वो यहाँ पर डाल देनी है। एम्प्लॉयमेंट टाइप, तो उन्होंने सैलरी को सिलेक्ट किया था, कंपनी नेम, उसके बाद नेट मंथली इनकम, तो अपने हिसाब से यहाँ पर डाल सकते हैं। और first name, last name, email address ये डाल दीजिएगा। पर्सनल ईमेल रहेगा तो पर्सनल ईमेल, और यहाँ पर प्रोसीड कर दीजिएगा। फिर आगे जो है आपको मतलब बताएगा, चलो मैं आपको दिखा ही देता हूँ। सारा कुछ डालोगे तो यहाँ पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, ठीक है। पहले जो ओटीपी आया रहेगा वो डाल देना, ओटीपी नहीं आया है तो रिसेंड पर क्लिक कर लेना, एक ओटीपी आएगा और वही ओटीपी आपको यहाँ पर दर्ज करना होगा। ओटीपी चार डिजिट का होता है। उसके बाद यहाँ पर कंफर्म वाले बटन पर क्लिक कर देना। अब देखो हमारे सामने भी रिवार्ड प्लस credit card की ऑप्शन आ गया है।
तो यहाँ पर रिवार्ड प्लस credit card के लिए हम एलिजिबल है ऐसा इनका बताया गया है, जो भी हमने सेलेक्ट किया था वो। और चार सौ निन्यानवे रुपया प्लस जीएसटी की यहाँ पर चार्जेस ये बता रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो आ, मतलब बता रहे हैं कि यहाँ पर एनुअल बोनस बारह हज़ार रिवार्ड पॉइंट वगैरह, तो ये चीज़ें आप देख लीजिएगा। वैसे वीडियो थोड़ा सा लंबा होते जा रहा है तो जो मेन मेन चीज़ें हैं वही मैं आपको बता रहा हूँ। तो चार सौ निन्यानवे रुपया प्लस जीएसटी है, तो यहाँ पर पाँच सौ नब्बे रुपया मानकर चलिए। तो इस तरह से यहाँ पर इसका सालाना चार्ज है। लेकिन उन्होंने बोला कि कस्टमर केयर को कॉल करके हमने लाइफ टाइम फ्री करवा लिया, तो इनसे मैं आगे बात करूंगा। अगर इससे रिलेटेड वीडियो चाहिए तो मैं आपको जरूर बना कर दूंगा। चलिए गेट this card पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर जो भी हमने डिटेल डाला है वो तो आ ही रहा है, इसके साथ ही कुछ एक्स्ट्रा डिटेल जैसे हमारा जेंडर, पैन कार्ड, जो भी डिटेल है, एड्रेस, ये सारा कुछ एंटर करना है, फिर सबमिट करना है। अब सबमिट करने के बाद ये सबमिट हो जाएगा फाइनल। उसके बाद यहाँ पर वीडियो केवाईसी के ऑप्शन आएंगे। वीडियो केवाईसी में हम लोगों को कंटिन्यू करके वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर लेना है। उस समय सिर्फ और सिर्फ पैन कार्ड दे जाएंगे, लेकिन याद रहे आधार कार्ड से पहले जो है ओटीपी वेरिफिकेशन मतलब आधार ऑथेंटिकेशन करवाया जाता है, जो आप ऑनलाइन ई केवाईसी कहते हैं वो करवाया जाएगा। एक चीज़ मैंने यहाँ पर देखा है कि जो सिटी का नाम उसमें आता है वही सिटी आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा, अदर सिटी का ऑप्शन नहीं है। तो ये थोड़ी सी दिक्कतें आपको देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर अब ज़्यादा कुछ नहीं है, बस अपना पैन डिटेल वगैरह डालिए और यहाँ पर कंप्लीट एप्लीकेशन है ये ऑप्शन पर आ जाएगा और वहाँ पर आपको वीडियो केवाईसी की ऑप्शन मिल जाएंगे। फिर कंटिन्यू करके आप आगे प्रोसेस कर पाओगे केवाईसी से जुड़ी। तो अप्लाई करने का तो बिल्कुल सिंपल सा प्रोसेस है, आपको मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दिया है, नहीं तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आकर भी अप्लाई कर सकते हो, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। जैसे इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना, मैं वेबसाइट का ही लिंक दे दूंगा, क्योंकि कुछ लोगों को लगेगा कि भाई ये लिंक स्पेशल दे रहे हैं वगैरह वगैरह, तो ऐसा कुछ नहीं है। मैं ऑफिशियल वेबसाइट का मैं लिंक दे दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आना और सिंपल से यहाँ पर अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना। जब अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर डिटेल भरवाएगा और डिटेल भरवाने के बाद आप लोग फाइनल वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर लेना। तो इस प्रकार से ना ये एप्लीकेशन आप डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। दोस्तों अब सवाल आता है कि आखिर इनको मिला कैसे। तो देखिए इनके पास ये भी हो सकता है कि HDFC bank का credit card है और उसे ही देखकर यस बैंक के तरफ से अप्रूवल दे दिया गया होगा, या फिर ये भी हो सकता है कि इनका जो क्रेडिट स्कोर है उसे देखकर, मतलब जो भी यहाँ पर सिविल स्कोर है उसे देखकर इनको credit card दिया गया होगा। लेकिन जहां तक कि मुझे लगता है जब ये लोग एनालाइज किए होंगे इनके पैन कार्ड के हिसाब से जो क्रेडिट स्कोर या फिर सिविल स्कोर है उसे देखे होंगे तो उनको रिपोर्ट भी दिखा होगा, उनको ये पता चला होगा कि ये कौन-कौन से कंपनी से कितना लोन ले रखे हैं और क्या ये पहले से credit card ले रखे हैं या फिर नहीं ले रखे हैं। इनके पास HDFC bank का credit card था तो उनको रिपोर्ट में दिख गया होगा कि HDFC bank जो है इनको credit card दे रखी है इतना लिमिट के साथ, ठीक है। तो इस तरह से हो सकता है कि इनको अप्रूवल मिल गया होगा, लेकिन अजीब बात है यहाँ पर कुछ भी डिटेल नहीं डाला गया, मतलब पुराना एग्जिस्टिंग कार्ड की तो ऑप्शन ही नहीं दिया जा रहा, जो कि मैंने आपको बता दिया।
तो आप लोग ट्राई करके देख लेना, अगर आपका सिटी जो है इनके एरिया में आती है, इनके सर्विस वाले एरिया में आती है, तो आप लोग ट्राई करके देख लेना। भाई कोई भी बैंक कभी भी आपको किसी भी तरह से credit card दे सकती है। यहाँ पर पहले होता था कि ऐसे ऐसे, अब तो देखा जाता है जिनका अकाउंट है उनको भी प्री अप्रूव्ड और जिनका अकाउंट उस बैंक में नहीं है उनको भी प्री अप्रूव्ड मिल रहा। जैसे मुझे आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से life time free credit card apply मतलब लेने के लिए ऑफर मिला, जहां पर उन्होंने बताया कि आपको preapproved credit card दिया जा रहा, बस आप एक वीडियो केवाईसी कंप्लीट करिएगा। मैंने उनको बोला कि मेरा अकाउंट आईसीआईसीआई बैंक में नहीं है, फिर भी उन्होंने credit card दे दिया। मेरे घर के लिए credit card निकल चुका है, सारा कुछ कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर इंडिया पोस्ट के मदद से भेजा गया है। अब वो लोग जब देने आएंगे तो उस हिसाब से मैं आपको अनबॉक्सिंग वीडियो दे दूंगा, चैनल पर बने रहिएगा और पूरा कंप्लीट बताऊंगा कि कैसे मुझे ये प्री अप्रूव्ड मिला, मैंने ऐसे क्या किया था आईसीआईसीआई बैंक के पास जो मेरा नंबर आईसीआईसीआई बैंक के पास गया और फिर मुझे preapproved credit card दिया गया। बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो आने वाला है, वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो भी कहानी था, जो भी जैसे भी मिला इनको credit card, मैंने आपको इन्फॉर्म करा दिया। इससे ज़रूर कुछ ना कुछ आपको सीखने को मिला होगा, जानने को मिला होगा। कोशिश करते रहिए, कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती और जब भी आप कोशिश करेंगे क्या पता कोई भी बैंक आपको credit card कैसे भी दे सकती हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ ये भी होता है, सिक्योर और अनसिक्योर कार्ड, जहाँ तक कि देखा जाए फिक्स्ड डिपॉजिट पर भी अगर आप कार्ड ले रखे हैं तो अनसिक्योर करना बहुत ही सिंपल है। उसी कार्ड के मदद से आप दूसरा credit card ले सकती हैं अनसिक्योर, और फिर credit card जो लिए हैं सिक्योर वाला वो बंद करवा दीजिए, फिर नेक्स्ट credit card से दूसरे बैंक के अप्रोच करिए, कार्ड टू कार्ड बेस्ड पर credit card ले लीजिए। ये तरीका बहुत ही बेस्ट है, बस एक credit card आपके पास हो जाना चाहिए, बाकी आप लगभग लगभग बैंक में credit card ले लोगे। लेकिन ध्यान रहे credit card कम से कम 30 से चालीस हज़ार लिमिट के साथ आपको मिलना चाहिए, तब कार्ड टू कार्ड बेस्ड पर आप लगभग लगभग सभी बैंक में credit card ले पाओगे। और हम इसी प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त। किसी भी तरह की समस्या या फिर सवाल है वीडियो के नीचे कमेंट करना ना भूले और वीडियो के डिस्क्रिप्शन हमेशा खंगालते रहे, जो भी अपडेट आएगा मैं वहां पर आपको देता जाऊंगा। और टेलीग्राम चैनल से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। धन्यवाद।